देजरफतार से दोरती फॉर्चुनल कार की टककर से दो पईया वाहन चाला की जगा पर ही सामनेर में मृत्ती हो गई प्राप्त जनकारी के अनुसार गनेश प्रभाकर आवरियम रुबती सवश निवासी खुरसापार मृतक का नाम है ये घटना शुकरवार रात करीब 8 बचे की है गनेश अपने दोचका वाहन करमांग MH40BX 4568 से घर जा रहा था तब ही नागपुर से पांडूना की तेजगती से गाड़ी करमांग MH59BB2112 ने महराज मृमध्य प्रदेश की सीमा प्रस्तित खुरसा पार फाटे के पास गनेश को जोरदार टक्कर दे मारी जिससे मोटर साइकल के परखचे तक उड़ गए तो वही गनेश की घटना स्तल पर ही मौत हो गई एस घटना की जानकारी मिलते ही हिज्जियोती के सामलजिक कारेकता हितेश बंसोड वकेलवत पुलिस ने जखमी गनेश को उपचार हेतू अस्पताल ले गए जहां अविच्छे दन हेतू रवाना किया गया है गटना स्तल पत्यक्ष दर्शिकों की माने तो दुरगटना होते ही फॉचिनर में सवास अभी गटना स्तल से भाग निकले थानेदार अमित कुमार अत्राम के मागदशन में आगे की जाच की जा रही है इन्बीसी नियूस के लि झाल